गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. तो हम पढ़ रहे थे अध्याय पाँच, हिमाचल का भौगोलिक परिचय एवं प्राकृतिक संसाधन, कक्षा सात। तो हमने जो वो पूरा चैप्टर रीड कर लिया है, आज हम करेंगे इसके अभ्यास के प्रश्न। तो इस चैप्टर में हमने बहुत कुछ डिस्कस किया, जैसे कि हिमाचल प्रदेश में नदियों के बारे में, हिमाचल प्रदेश में जो भी ज़िले हैं उनमें कौन-कौन सी नदियाँ बहती है, उनमें उनकी कौन-कौन सी सहायक नदियाँ हैं, उनके बारे में डिस्कस किया, कौन-कौन से खड्डे हैं, कौन-कौन से ग्लेशियर है, बड़ा सिगड़ी के बारे में हमने डिस्कस किया। तो बहुत कुछ, जैसे झीलों के बारे में डिस्कस किया तो प्राकृतिक झीलों के बारे में कौन-कौन सी जो वो मानव निर्मित है, ठीक है, सब कुछ हमने जो वो इस चैप्टर में डिस्कस किया। जड़ी बूटियों के बारे में हमने डिस्कस किया, फसलों के बारे में, घाटियों के बारे में हमने डिस्कस किया। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं अभ्यास के प्रश्न। सबसे पहले यहाँ पे जो प्रश्न है वो लिखा है यहाँ पे, निम्न प्रश्नों के उत्तर जो वो संक्षेप में दो। तो ठीक है, सबसे पहले क लिखा है यहाँ पे, हिमाचल प्रदेश को कौन सी तीन प्राकृतिक खंडों में विभाजित किया गया है? तो हिमाचल प्रदेश को याद रखिए बाह्य हिमालय, मध्य हिमालय और महान हिमालय के रूप में जो वो तीन प्राकृतिक खंडों में विभाजित किया गया है, बाह्य, मध्य और महान हिमालय। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश की पांच नदियां। तो पांच प्रमुख नदियों के बारे में भी हमने पढ़ा था। यमुना जो कि सबसे छोटी नदी है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी नदी है। और अगर बात करें गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी तो यमुना ही है। अगर हम सतलुज की बात करें तो सतलुज हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी है, सतलुज हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी है। इनके हमने जो वो लंबाई की भी बात की थी, जैसे कि सतलुज नदी जो कि हिमाचल की सबसे लंबी नदी है, ठीक है, तो कहाँ से निकलती है? मानसरोवर झील के पास से निकलती है। तो इसकी जो टोटल लंबाई थी हमने पढ़ा था कि 1448 किलोमीटर जो उसकी टोटल लंबाई है। अगर हिमाचल प्रदेश में बात करें तो 320 सबसे लंबी है हिमाचल प्रदेश की लंबी लंबी नदी 320, बाकी नदियाँ जो 320 से कम ही होगी। ठीक है, जैसे यमुना की बात की थी तो यमुना जो वो अगर टोटल बात करें इसकी तो fifteen twenty five, fifteen twenty five kilometre इसकी टोटल लंबाई है। अगर चिनाब नदी, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए ब्यास नदी लिखा हुआ है, ठीक है, ब्यास नदी है तो ब्यास कुंड से ही निकलती है, रोहतांग पास से, ठीक है, रोहतांग दर्रे के पास से निकलती है। इसकी जो लंबाई है वो है 256 हिमाचल प्रदेश में 256। अगर टोटल की बात करें तो 460 किलोमीटर है। नेक्स्ट है यहाँ पे रावी नदी, तो रावी नदी की जो लंबाई है टोटल वो है 720, ठीक है, 720 किलोमीटर। और रावी नदी जो बड़ा भंगाल से निकलती है, ठीक है। तो अगर इसके हिमाचल प्रदेश में बात करें तो 158 किलोमीटर जो वो आप याद रखिए। नेक्स्ट है यहाँ पे चिनाब नदी जो कि चंद्रा और भागा तांडी नामक स्थान पे लाहौल स्पीति में मिलती है, तो चिनाब नदी का निर्माण करती है, इसको चंद्रभागा भी बोलते हैं। तो इसकी जो लंबाई है टोटल, इसकी लंबाई टोटल है 1200 किलोमीटर। अगर हिमाचल प्रदेश में बात करें तो 122 किलोमीटर है, हिमाचल प्रदेश में 122 किलोमीटर है। तो इसको भी जो वो आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदियों में बरस भर पानी जो वो कैसे भर रहता है? ये भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि नदियों में बरस भर, देखिए हमारे हिमाचल प्रदेश में पांच प्रमुख नदियां हैं, सभी में पानी जो वो हर साल रहता है, मतलब पूरे साल रहता है। तो किस लिए? क्योंकि बड़े बड़े ग्लेशियर हैं हिमाचल प्रदेश में। जैसे बड़ा सिगड़ी हमने बात की थी, बड़ा सिगड़ी जो हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है जो कि कहाँ पे है? लाहौल स्पीति में है।
तो हिमाचल प्रदेश में बहने वाली नदियाँ बड़े बड़े ग्लेशियरों से जो वो निकलती है, इसलिए जो वो वहाँ पे पानी कभी भी खत्म नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे था प्रश्न नंबर तीन, तो इसके बाद आता है हिमाचल प्रदेश में बहने वाली नदियाँ बड़े बड़े ग्लेशियर से निकलती है। नेक्स्ट है यहाँ पे हिमाचल में कुछ स्थानों में बर्फ नौ से बारह बारह महीने तक रहती है, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश में पूरी साल भी कई जगह जो वो बर्फ रहती है, तो इसलिए जो वो नदियों में पानी जो वो खत्म नहीं होता है, क्योंकि वो ग्लेशियर से निकलता रहता है, ग्लेशियर जो वो पिघलते रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है अपने जिले की पाँच खड्डों के नाम लिखो। तो जहाँ पे आप रहते हैं, जैसे मंडी जिले में रहते हैं तो मंडी जिले के, ठीक है। अगर चंबा में रहते हैं तो चंबा जिले के लिखें, ठीक है। तो जैसे मंडी जिले की हमने जो वो नदियों के बारे में पढ़ा था, जैसे सुकेती हो गई, ठीक है। तो कई सारी नदियाँ जो वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया भी था कौन कौन सी नदियाँ हैं। तो मंडी में जो वो ब्यास नदी भी बहती है, तो ब्यास नदी की जो सहायक नदियाँ है, ठीक है, वो भी मंडी में आ जाएगी। तो ऐसी जो वो कई सारी नदियाँ या खड्डे जो वो आप लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे आपके जिले में कौन सी नदी नदियाँ बहती है, ठीक है। तो आ, सभी जिलों के बारे में हमने बात की थी, मंडी में ब्यास नदी, ठीक है। जैसे सिरमौर में जो वो यमुना नदी है, ठीक है, यमुना नदी बात की, सॉरी भारत की नहीं, हिमाचल की सबसे छोटी नदी है, तो कहाँ पे बहती है? सिरमौर में। लाहौल स्पीति में चंद्रभागा है, चंबा में रावी नदी है, चीना रावी और चुनाव है, चिनाब है, सॉरी, तो चिनाब जो वो याद रखिए कहाँ से निकल रही है, ये लाहौल स्पीति से निकलती है। तांडी नामक स्थान पर चंद्रा और भागा दोनों में होती है, ठीक है। तो कुल्लू, मंडी और हमीरपुर कांगड़ा, ठीक है, याद रखिए कुल्लू, मंडी, हमीरपुर कांगड़ा, मैंने मंडी ही बोला, लेकिन ये जो ब्यास नदी है कुल्लू से निकलती है, मंडी, हमीरपुर कांगड़ा से होते हुए जो वो ब्यास नदी जो वो निकल रही है। और किन्नौर, शिमला, कुल्लू, सोलन और मंडी, बिलासपुर, ऊना में सतलुज नदी, याद रखिए सतलुज नदी किन्नौर, फिर शिमला, फिर कुल्लू, सोलन, मंडी, फिर बिलासपुर, फिर ऊना में प्रवेश करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, रावी का उद्गम स्थल किस स्थान से होता है? तो अभी हमने बात की बड़ा बंगाल से होता है, कांगड़ा जिले के बड़ा बंगाल से होता है इसका उद्गम, मतलब कि वो कहाँ से निकलती है, बड़ा बंगाल से निकलती है। नेक्स्ट है सतलुज नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो ये तो मानसरोवर झील से निकलती है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे ब्यास नदी का उद्गम कुल्लू जिला के किस स्थान से होता है? तो ये भी हमने बात की रोहतांग दर्रे के पास से ब्यास कुंड से होता है। नेक्स्ट है गद्दी भेड़ बकरियाँ लेकर निचले क्षेत्रों में क्यों जाते हैं? तो निचले क्षेत्रों में इसलिए जाते हैं क्योंकि ऊपर जो वो बर्फ पड़ जाती है, ठीक है। तो गद्दी सर्दियों में पहाड़ों से भेड़ बकरी को लेकर नीचे स्थानों में आ जाते हैं, क्योंकि सर्दियों में पहाड़ों पर भारी हिमपात मतलब कि बर्फ होने से भेड़ बकरियों के चारे की समस्या हो जाती है तथा बहुत अधिक ठंड हो जाती है। तो ठंड अधिक हो जाती है तो इसलिए जब वो नीचे वाले स्थानों पे आ जाता है, जबकि निचले क्षेत्रों में उन्हें सर्दियों में चारा अधिक मात्रा में मिल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे हिमाचल प्रदेश के किन्हीं पाँच दर्रों के नाम लिखिए। तो रोहतांग दर्रा जहाँ से जो वो जिसके पास से जो वो ब्यास कुंड से ब्यास नदी निकली है, एक कुंजुम दर्रा हो गया। ये कौन सा दर्रा होगा? कुंजुम दर्रा। ये जो कुंजुम दर्रे की बात करें जो वो लाहौल स्पीति में आपको मिलेगा, ठीक है। कुंजुम दर्रा जो आपको लाहौल स्पीति में मिलेगा। अगर इसकी हाइट की बात करें तो ये है four thousand five hundred twenty metre, four thousand five hundred twenty metre. Next है शिपकिला दर्रा, आ, तो ये भी जो वो लाहौल स्पीति में ही है, ठीक है। शिपकिला दर्रा भी लाहौल स्पीति में ही है। आ, अगर हम बारालाचा दर्रा की बात करें वो भी लाहौल स्पीति में है। कुंजुम दर्रा भी लाहौल स्पीति में है। अगर हम छाबिया दर्रा की बात करें वो भी लाहौल स्पीति में है, ठीक है। बहुत सारे जो लाहौल स्पीति में आपको दर्रे मिलेंगे, कुछ कुल्लू और लाहौल जैसे ऐसे मिलेंगे बीच में, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे लिखा है शिपकिला दर्रा, तो ये भी लाहौल स्पीति में है। तो इसकी जो हाइट है, इसकी जो हाइट है वो है four thousand five hundred metre, पैंतालीस सौ मीटर जो इसकी हाइट है। नेक्स्ट है बारालाचा दर्रा, नेक्स्ट क्या है बारालाचा दर्रा, वो भी लाहौल स्पीति में है, तो इसकी हाइट जो वो fifty forty five fifty one, ठीक है। नेक्स्ट है और चांसल दर्रा, तो बहुत सारे दर्रे हैं वैसे तो, ठीक है। चांसल दर्रा भी एक, तो ये जो चांसल दर्रा है ये कहाँ पर पड़ता है? और तो बहुत सारे जो वो दर्रे हैं इनको आप जो वो याद रखिए। हिमाचल प्रदेश में पांच ही पूछे हैं यहाँ पे, तो मेन मेन जो वो आप, आप याद रखें। प्रश्न नंबर दो यहाँ पे पूछ रहा है हिमाचल प्रदेश की जलवायु समशीतोष्ण क्यों है, ठीक है। तो इसका पर्यटन के लिए जो वो क्या लाभ है, ठीक है। तो शब्द सीमा जो वो आपने हंड्रेड शब्दों में जो वो इसको लिखना है। तो यहाँ पे लिखा है हिमाचल प्रदेश की जलवायु समशीतोष्ण है क्योंकि यह भाग जो वो कर्क रेखा के ऊपर आता है। याद रखिए हमारा जो हिमाचल प्रदेश है वो कर्क रेखा से ऊपर आता है, इसी कारण यहाँ की जो जलवायु है वो ऐसी है। हिमाचल प्रदेश में ग्रीष्म, वर्षा, शरद, बसंत और हेमंत हेमंत ऋतु जो वो अपनी अपनी नैसर्गिक छटा जो वो बिखेरती है। इसके कारण हिमाचल प्रदेश में पर्यटन विभाग हमेशा जो वो क्रियाशील रहता है, ठीक है। तो बहुत अच्छी बात है, हिमाचल प्रदेश में जो कई सारे पर्यटक जो वो घूमने भी आते हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन है यहाँ पे हिमाचल प्रदेश की प्रमुख घाटियों के नाम लिखो। तो कुछ घाटियाँ आपने लिखनी है, जैसे कि हमने चैप्टर में पढ़ा था बहुत सारी घाटियाँ हैं, जैसे एक शहद की घाटी भी है, शहद की घाटी कहाँ पे है? चंबा में, ठीक है। दूध और शहद की घाटी जो वो चंबा में है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। जैसे हिमाचल प्रदेश की प्रमुख घाटियों के नाम निम्नलिखित है। मंडी की बल घाटी, ठीक है, मंडी की बल घाटी जो कि सबसे ज़्यादा उपजाऊ भी मानी जाती है। तो बिलासपुर की जो वो धाबी घाटी, किन्नौर की रोपा घाटी, लाहौल स्पीति की पिन घाटी, ठीक है, पिन वैली भी कहाँ पे है, पिन वैली नेशनल पार्क भी कहाँ पे है, तो वो भी लाहौल स्पीति में। सिरमौर की क्यारदा कायरदा दून घाटी और सोलन की कुनियार घाटी आदि आदि जो वो ऐसी ही घाटियाँ हैं। तो इसको आप याद रखिए, जैसे कुल्लू की जो घाटी है, ठीक है, उसको देव घाटी भी बोला जाता है। और लाहौल स्पीति में जो वो तीन घाटी है, जैसे पिन घाटी के बारे में हमने बात की, लाहौल घाटी है, एक स्पीति घाटी भी है, तो ये लाहौल स्पीति की घाटी है, ठीक है। चंबा में हमने बात की दूध और शहद की घाटी जो वो कहाँ पे है, मतलब दूध और किस घाटी को जो वो चंबा घाटी को जो वो दूध और शहद की घाटी कहा जाता है, क्योंकि वहाँ पे शहद ज़्यादा होता है, ठीक है, इसलिए जो वो ऐसे आप इसको याद रख सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है सोलन की कुनिहार घाटी आदि ऐसी घाटियाँ हैं। ये घाटियाँ सभ्यता और संस्कृति की केंद्र है। इन घाटियों के बीच में से कुछ नदियाँ गुजरती है जिनके कारण घाटियाँ जो वो अत्यधिक उपजाऊ है, ठीक है। इनके आसपास से जो वो मतलब कि इनके बीच में से नदियाँ गुजर, गुजरती है, इसलिए जो वो ये उपजाऊ भी है। नेक्स्ट है यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे हमारा जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। तो इसको आप अच्छे से समझें इन क्वेश्चन को और अपनी कॉपी पे नोट करें। Thank you and have a nice day.